हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to SSP, the finest and the easiest way to learn the concept, the channel and the place where you can feel the physics and then you realize that you are an Mohabbat with the subject. Yes बच्चा लोग, सो आज से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहा हूँ और भौकाल के साथ सुपर्ब तरीके से बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक की एंटायर physics की फील देने का जो जिम्मा है वो मैंने उठाया बच्चा लोग। एंड ट्रस्ट मी बच्चा पार्टी, इन सभी वीडियो लेक्चर्स के माध्यम से एट दी एंड आपको रियलाइज होगा कि वाह आनंद आ गया और आनंद की अनुभूति आएगी और लगेगा आपको कि भौतिक विज्ञान ही जीवन है। That means you will feel कि physics is a life. Trust me बच्चा लोग, बस एक ही चीज करना कि पूरे वीडियो को शिद्दत के साथ देखना, जितने भी सेशन आने आते जाएंगे आगे उन्हें कभी भी बीच में से मिस मत करना बच्चा लोग। तो जेईई मेन एंड एडवांस का एक फॉर्मेट जो है पूरा सेगमेंट, चाहे आप इसे नीट के लिए भी आप देख सकते हैं, कंपटीशन लेवल ऑब्वियसली अगर आप ये वीडियो लेक्चर्स को देखोगे तो आपकी board तो आसानी से ही निकल ही जाएगी, उसमें कोई शक नहीं है। और ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो लेक्चर्स मैंने इस channel पर अवेलेबल हैं, आप प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक करिएगा, उस प्लेलिस्ट के अंदर बहुत कुछ आपको इस channel पर मिल जाएगा बच्चा लोग। तो चलिए आज से स्टार्ट करते हैं भगवान भोलेनाथ का नाम लेकर के। कल रात को सपने में आए थे बाबा भोलेनाथ, जो बोले बाग ssp बोले बालक ssp, मैंने कहा जी प्रभु जी बोलिए। तो उन्होंने कहा कि बेटा अब से तुम जो है जेईई मेन एडवांस की भी सारी physics जैसे board की पूरी पढ़ा डाले तुम, उसी तरह से बच्चा जेईई मेन और एडवांस और नीट की भी physics जो है पूरी डाल करके बच्चों का भला करो। मैंने कहा जी प्रभु जी, भगवान भोलेनाथ का आज्ञा का पालन तो हमें करना ही पड़ेगा। यस, तो स्टार्ट करते हैं आज से। बच्चों को डराने वाला, बच्चे को बहकाने वाला मैकेनिक्स। पहले कुछ कुछ बातें समझिए मैकेनिक्स के अंदर। मैकेनिक्स एक ऐसा सेगमेंट है जेईई मेन एंड एडवांस का, नीट का, जिसमें बच्चे को एक बार समझ में आ जाता है तो उसको बहुत मज़ा आता है। इतना मज़ा आने लगता है कि वो कई बार सवाल पे सवाल बनाने लग जाता है। लेकिन बच्चा ये एक ऐसा सेगमेंट है जेईई मेन एंड एडवांस के अंदर जिसे इन्फिनिटी माना गया है। इन्फिनिटी ख़त्म ही नहीं हो सके। आप चाहें तो तीन से चार साल तक मैकेनिक्स पढ़ते रहें पढ़ते रहें, इतने सारे क्वेश्चन बनते हैं। बट हमें एक बार कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख लेना है, because अगर एक बार कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख गए तो उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप उनको डील कर पाएंगे। क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ की physics में यही डिफरेंस है। जी मैंने एडवांस और नीट की मैं बात कर रहा हूँ। क्लास ट्वेल्थ में ना कॉन्सेप्ट ही एक सवाल होता है, उसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट होते हैं, वही कॉन्सेप्ट एक क्वेश्चन होता है। इसमें सवाल बहुत सारे होते हैं जो कि सिर्फ एक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होते हैं, इसलिए बच्चों को बहुत मज़ा आता है कि एक बार हमने ये कॉन्सेप्ट सीख लिया, फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चन पे क्वेश्चन, क्वेश्चन पे क्वेश्चन पुनः बनाते जाओ, पुली चला दो, पुली के ऊपर फ्रिक्शन लगा दो, ये दुनिया भर की चीज़ें हैं। मैं तो बहुत बेसिक मैं अभी जो है डिस्कशन कर रहा हूँ। इसलिए बच्चा लोग जितना कराया जाए शिद्दत के साथ करना, और आपकी board लेवल भी जो है इसके साथ साथ साइड साइड में कवर होती रहेगी। स्पेशली कंपटीशन वाले बच्चों के लिए है, यहाँ पर हम स्टार्ट करने जाते हैं।
तो मैकेनिक्स के अंदर आने वाले जो दो सेशन होंगे लगातार अभी इस लेक्चर के अंदर आप क्या सीखोगे मैं पहले आपको वो बता देता हूँ। तो आज के क्लास का जो की पॉइंट है मेरे लाल बाल गोपाल, वो की पॉइंट है बच्चा लोग, वो की पॉइंट है बच्चा लोग स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट। board वाले बच्चों के लिए ये बिल्कुल भी नहीं है, उसमें ये नहीं आता, बट समझेंगे तो बहुत अच्छी चीज़ है और लगेगा आपको फिर बड़ी बड़ी हैवी लेवल की जो बुकें हैं, जैसे कि किताबें हैं जिसमें हमारे वर्मा साहब टॉप पे हैं और पांडे जी टॉप पे हैं, शर्मा साहब टॉप पे हैं, तो इन सभी की किताबें जो हैं आपके लिए आसान होंगी अगर आप ये लेक्चर्स को फॉलो करते हो तो। तो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट आज के क्लास का की पॉइंट होने वाला है बच्चा लोग। क्या की पॉइंट होगा? स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट। स्ट्रिंग तो हम सब समझ जा रहे हैं, कंस्ट्रेंट थोड़ा सा समझना है हमें। देखिए बच्चे, कंस्ट्रेंट का मतलब होता है बंधा हुआ, फिक्स। जैसे मुझे पढ़ाना ही है रोज, मैं बंधा हूँ, आप बंधे हो रोज, आपको वीडियो देखना ही है, पढ़ना है, आप बंधे हुए हो। जब भी कोई चीज़ बंधा होता है, फिक्स होता है ना, कि मतलब इसके बाद ये कंफर्म है, वो कंस्ट्रेंट होता है यार। आपका डेली घर से निकलना, स्कूल चले जाना, आपका डेली घर से निकलना, ट्यूशन क्लास चले जाना, आपका डेली फिक्स है कि इस टाइम पे बाबा ssp की लाइव क्लास आएगी तो फिर इसी टाइम पर बैठ जाना, ये कंस्ट्रेंट है, हम बंधे हुए हैं, हम इस काम के लिए बंधे हुए हैं। वैसे ही स्ट्रिंग में भी कंडीशन होती है। स्ट्रिंग से रिलेटेड एक सबसे शानदार बात, स्ट्रिंग बहुत ही खास बात होती है। सबसे शानदार बात क्या है तो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि एक स्ट्रिंग है, ये वेबकैम का मैंने उठा लिया, टूट मत जाना यार वेबकैम तुम। हाँ, अब देखिए, अगर ये स्ट्रिंग टाइट है, ये स्ट्रिंग टाइट है, तो ये वाला जो पॉइंट है, जितने स्पीड से, जितने वेलोसिटी से, जितनी रफ्तार से चल रहा था, ट्रर, अगर स्ट्रिंग टाइट है, कंडीशन देखिए, स्ट्रिंग टाइट है तो ये पॉइंट जितने डिस्टेंस, जितने रफ्तार से चलेगा उतने से ये भी चलेगा। स्ट्रिंग टाइट है तो, स्ट्रिंग टाइट है, बार बार बोल रहा हूं इसलिए बात को समझना। तो अगर ये पांच मीटर पर सेकेंड से चल रहा है तो इसके जितने भी पॉइंट्स हैं वो सबके सब पांच मीटर पर सेकेंड से चलेंगे। इसी को कहते हैं स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट, यही कॉन्सेप्ट है। हाँ, कुछ बच्चे बोल सकते हैं सर हम तो ऐसे कर देंगे तो देखो ये पाँच से चल रहा है, ये कहाँ चल रहा है सर। इसको बोल दिया कि आपने स्ट्रिंग को स्लैक कर दिया, ढीला कर दिया, नहीं, तब ये कॉन्सेप्ट नहीं है। ये कॉन्सेप्ट वैलिड तब है जब स्ट्रिंग टाइट है। स्ट्रिंग टाइट होनी बहुत ज़रूरी है और स्ट्रिंग इनएक्सटेंसिबल होना चाहिए, मतलब स्ट्रेचेबल नहीं होना चाहिए, मतलब उसमें खिंचाव नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहली और सबसे खास बात स्ट्रिंग से रिलेटेड जो अपने को पढ़ना है, जैसे ये स्ट्रिंग है, उसमें ये दो पॉइंट है ए और बी, तो इस स्ट्रिंग को हमें कैसा लेना है? पहली बात, स्ट्रिंग आपकी मासलेस होनी चाहिए, मास वाली भी स्ट्रिंग आएगी। अभी हमें क्या कंसिडर करना है कि ये मासलेस है, स्ट्रिंग मासलेस होनी चाहिए, इनएक्सटेंसिबल होनी चाहिए, यानी इसके अंदर खिंचाव नहीं होना चाहिए। और कॉन्सेप्ट क्या कहता है, कॉन्सेप्ट ये कहता है बच्चा लोग कि डिस्टेंस जो डी ए बी है वो कांस्टेंट रहेगा। शर्त क्या है बच्चा लोग, जब स्ट्रिंग एकदम टाइट रहेगी। ये बेसिक बात जो हर बच्चा समझ सकता है। अब देखिए jee mains और एडवांस यही है कि बेसिक बात के अंदर वो अपना एडवांस चीज़ छुपा करके रखता है। आइए देखिए इस चीज़ को समझने के लिए, इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा डिटेल में जानने के लिए, अगर मैं आपको ऐसा बोलूं कि ये वाला पॉइंट है वो we one velocity से चल रहा है और इसने यहाँ पर एक एंगल बनाया थीटा वन, और ये वाला जो पॉइंट है इस डायरेक्शन में चल रहा है we to से, उसने एंगल बनाया है थीटा टू। तो बताइए कि स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट के लिए अगर ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, अगर ए और बी के बीच का डिस्टेंस सेम होना है तो बच्चा लोग we one और we to में क्या रिलेशन होगा? क्या V one equals to V two या कोई और बात है? ध्यान से सोचिए। देखो ये ऐसे चल रहा है, वी ऐसे चल रहा है, वी ऐसे चल रहा है, और मुझे इन दोनों पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को सेम रखना है, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस सेम तभी होगा जब ये वेलोसिटी का ये वाला component which is V one cos theta one और ये वाला component which is V two cos theta two आपस में इक्वल होंगे। बगैर इसके कोई भी काम नहीं चलने वाला है। ये बात अपने मन मंदिर में बसाइए। तो सही चीज, रिफाइन चीज क्या है कि अगर दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस मुझे कांस्टेंट रखना है तो वेलोसिटी सेम होनी चाहिए या component of velocity along the string same होना चाहिए। सही और स्पष्ट बात क्या है कि अगर दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस सेम है, कंस्ट्रेंट है, कंस्ट्रेंट का मतलब ये चल रहा है तो ये भी चलेगा, अगर इन दोनों की रफ्तार दूसरी हुई तो जाहिर सी बात है डिस्टेंस कांस्टेंट नहीं होगा, तब वो कंस्ट्रेंट नहीं है। कंस्ट्रेंट का मतलब क्या कि ये चल रहा है तो ये भी चले, सेम रफ्तार से चले। और सही चीज क्या हुई, ये दोनों पॉइंट की कोई भी वेलोसिटी सेम होनी चाहिए? नहीं, इन दोनों पॉइंट की वेलोसिटी वो वाली सेम होनी चाहिए जो स्ट्रिंग के अलोंग है, क्योंकि देख बच्चा ये वाला पॉइंट जितनी वेलोसिटी से चलेगा उतने से ये भी चलेगा, तभी के तभी इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कांस्टेंट होगा। इसलिए परफेक्ट, परफेक्ट रिफाइंड स्टेटमेंट क्या है, distance, sorry velocity component along the string must be constant.
और इक्वल। अगर ये है तो ही ये पॉसिबल है, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। अब हम एग्जाम्पल से भी इसको समझेंगे। देखिए मैकेनिक्स में पढ़ने में मज़ा यही आता है ना, इसमें कोई डेरिवेशन रहेगा स्टार्टिंग में ना कुछ होगा, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट होंगे और उस कॉन्सेप्ट से अच्छे-अच्छे सवाल बनते हैं यार। देखिए पहला सवाल एग्जाम्पल, और आप इसका आसानी से जवाब दे देंगे। बट ज़रा बच्चा मैं उस एग्जाम्पल से पे भी आने से पहले ना मैं आपको, क्योंकि देखिए रस्सी है तो इसमें थोड़ी सी टेंशन फोर्स ज़रूर आएगी, तो मैं ज़रा उस टेंशन फोर्स पे आपके, आपका प्रकाश डालना चाहता हूँ। आपका प्रकाश डालना चाहता हूँ मतलब नॉलेज का एक प्रकाश डालना चाहता हूँ। जैसे मान लो कि ये दो ब्लॉक है, ये ए ये बी, ये आपने टेंथ में शायद देखा भी होगा और बोर्ड्स के वाले बच्चे ही बहुत देखते हैं। तो जब ये दोनों ब्लॉक ऐसे रखा होता है ना, तो इसमें टेंशन का डायरेक्शन ऐसा होता है। ये क्या है, ऐसे क्यों है, ऐसे क्यों है टेंशन, ऐसे होता है टेंशन? सोचिए, बिल्कुल टेंशन ऐसे ही होता है। तो ये एरो दिखा क्या रहा है कि आपस में काट रहे हैं एक दूसरे को? ऐसा नहीं है। ये एरो बेसिकली क्या है पहले वो समझिए। This is the tension force applied by the string on the object. Arrow source was what? Tension force applied by the string, by the string on the object. ठीक है, ये क्या बताता है बच्चा पार्टी? स्ट्रिंग से कितना टेंशन फोर्स बना ऑब्जेक्ट पे। ऑब्जेक्ट क्या है? ए है और बी है। अगर हम इन दोनों को साइड साइड में F B D free body diagram जिसको कहते हैं बनाएँ, तो अगर मैं ए की बात करूँ तो इस पे टेंशन फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, और अगर हम बी की बात करें, इसको सेपरेट करके बनाएँ तो इस पे डायरेक्शन इस तरफ लग रहा है। ये टेंशन का अस-, अस-, जो है डायरेक्शन है एफ बी डी में अगर तोड़ा जाए तो। अच्छा, दूसरी बात, क्या इस पूरे रस्सी में टेंशन हर जगह पर सेम है? पहली बात क्या सिखाई मैंने? Tension force applied by the string on the object, ये एरो का मतलब होता है। रस्सी के द्वारा टेंशन फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में इस ऑब्जेक्ट पे, इस पे टेंशन फोर्स इधर लग रहा है, इसलिए दोनों को कंबाइन करके ऐसे दिखाया जाता है। Now my second question is, बच्चा लोग please concentrate, my second question is कि यहाँ पे मुझे ये बताइए कि क्या हर एक पॉइंट पे टेंशन फोर्स सेम है? आंसर है यस, और वो तभी तक है जब तक बच्चा लोग हम इस रस्सी को, स्ट्रिंग को मासलेस काउंट करते हैं। अगर ये मासलेस है तो ही ऐसा है कि टेंशन हर जगह पर है, अदरवाइज नहीं है। आप देखते हो जनरली यहाँ पे टी लिखा होता है, चलो हम इसको प्रूफ कर लेते हैं। अगर मैं टी ना मानूँ तो, जैसे ये आपकी रस्सी है, ठीक है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे मैंने मान लेता हूँ टेंशन टी वन है, यहाँ पे टेंशन टी टू है, और इस पे जो फोर्स लग रहा है वो इस डायरेक्शन में लग रहा है, ऐसे चल रहा है ये ब्लॉक, इधर चल रहा है, एक्सीलरेट हो रहा है ऐसे। तो बाबा न्यूटन का सेकंड लॉ क्या कहता है, एफ बराबर मास इंटू एक्सीलरेशन। हाँ बहुत आगे डेप्थ में आएगा, बट ये नाइन्थ की जो चीज़ें हैं उसको हम थोड़ा यहाँ पे अप्लाई करते हैं कि force is equal to mass into acceleration. इस तरफ जा रहा है ना तो T one minus T two that is the net force. इस तरफ जा रहा है तो T one minus T two equals to M A, mass into acceleration. But mass की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो, क्योंकि स्ट्रिंग को हमने क्या काउंट करा, मासलेस, इसलिए अगर ये ज़ीरो हो जाएगा तो टी वन बराबर क्या आएगा, टी टू आएगा। इसका मतलब ये हुआ मेरे बच्चा पार्टी कि अगर एक स्ट्रिंग मासलेस है तो उसके हर एक पॉइंट पे टेंशन सेम ही होगा, बट अगर स्ट्रिंग का कुछ मास है तो हर पॉइंट पे टेंशन डिफरेंट होगा भैया। इस चीज को अपने मन मंदिर में जीवन काल के अंत समय तक बसा लो मेरे लाल बाल गोपाल, और इसको अच्छे से उतारो। क्या क्या सिखा दिया मैंने। स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट क्या होता है, स्ट्रिंग अगर टाइट होने वाली है तो उसके दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट होगा, और उसके लिए बच्चा party component of velocity along the string हमेशा सेम होगा। एरो क्या दिखाता है, tension force applied by the string on the object, और साथ ही साथ अगर मासलेस स्ट्रिंग है तो उसके हर जगह पर टेंशन की वैल्यू सेम होगी। उतार मेरे लाल, आगे बढ़ते हैं। ये बारिश की मौसम, ये मौसम की बारिश। चलो बच्चा आगे बढ़ते हैं। <coughs> और अब हमने कॉन्सेप्ट सीख लिया तो अब इसके सवाल देखते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट के, अच्छे अच्छे क्वेश्चन करके हम समझते हैं। एक क्वेश्चन यार पहला वाला तो मामा टाइप नहीं पूछूँगा ही नहीं मैं, ऐसे ही पूछ लेता हूँ। तो रस्सी दिखा करके भी आपसे पूछ लिया था, है ना। क्या पूछा था पता है? <laughs> अरे ये, ये देखो पहला क्वेश्चन, अगर ये पाँच मीटर से चल रहा है, पाँच मीटर पर सेकेंड से, तो ये कितने से चलेगा? कॉमन सी बात है यार, ये भी पाँच मीटर पर सेकेंड से चलेगा, इसको कराने का कोई लॉजिक नहीं है, है ना। अब देखिए, मारा माटे तारी माटी तारी माटी तारी माटी मैं मरी जावा। आइए देखिए, जैसे मान लो यहाँ पर एक सरफेस है बच्चा लोग, ये एक ब्लॉक है बच्चा लोग, ये रस्सी है बच्चा लोग, ये एक पुली है बच्चा लोग, ठीक है। हम्म, और, अ, साथ ही साथ में बच्चा पार्टी थोड़ा अच्छा डायग्राम देते हैं ना।
ये बात, ये बी है बच्चा लोग, ये चल रहा है बच्चा लोग 20 मीटर पर सेकेंड से। और बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी, ये जो एंगल है ना यहाँ पे वो 37 डिग्री का है, ऐसी सिचुएशन दे रखी है, ठीक है। ये स्ट्रिंग है, आप लोगों को बताना है कि अगर ए 20 मीटर पर सेकेंड से चल रहा है, कौन? ए, ब्लॉक ए अगर 20 मीटर से पर सेकेंड, 20 मीटर पर सेकेंड से चल रहा है तो बताइए ब्लॉक बी की रफ्तार क्या होगी। तो बहुत सारे बच्चे यही बोलेंगे 20 20 20। देखो ये पॉइंट अगर 20 से चल रहा है तो जाहिर सी बात है कि रस्सी के हर एक पॉइंट 20 मीटर पर सेकेंड से चल रहे होंगे, हर एक पॉइंट, ये सब 20 मीटर से, ये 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 सब 20 मीटर पर सेकेंड से चल रहे होंगे। लेकिन ये जो ब्लॉक है ना वो ऐसे नहीं जा सकता, ब्लॉक फिक्स है कि वो इधर ही चलेगा। तो अब कंफ्यूजन क्या है? कंफ्यूजन पहली पहले सवाल के अंदर बच्चों को ये रहता है, ये ऐसे चल रहा है 20 मीटर पर सेकेंड से, तो ये जो है ये <coughs> क्या ये 20 कॉस 37 है, 20 कॉस 37 है, हमारा आंसर क्या यही है? अगर मैं इसको v बोल दूं, ये v है, तो क्या v बराबर 20 कॉस 37 है, या बच्चा party v cos 37 is equal to 20 है। इसमें, इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। V बराबर 20 कॉस 37 है या फिर v cos 37 is equal to 20 है। तो इसको समझने के लिए आप अपने आप से सवाल करो कि असलियत में ब्लॉक किधर जा रहा है। In reality, in which direction the block is moving, you'll get the answer. Please concentrate on my direction of the block. Block is actually moving in this way. So in reality, the direction of block is 100% in the left direction because it can't move in that direction. तो असलियत में बच्चा पार्टी ये जो 20 है वो सच्ची वाले डायरेक्शन का कंपोनेंट है। हमेशा क्या देखना होता है, जिस डायरेक्शन में ब्लॉक मूव करे उसका कंपोनेंट लीजिए। क्या लीजिए? उसका कंपोनेंट लीजिए। तो सही चीज क्या हुई? ये बिल्कुल भी नहीं है। अगर ये v था तो ये v cos 37 हुआ और v cos 37 चल रहा है 20 से, यानी कि v बराबर 20 डिवाइडेड बाई cos 37 और cos 37 है बच्चा लोग चार बटे पाँच।
यानी कि 25 मीटर पर सेकेंड। अरे चमचम चमकीला मेरे लाल बाल Gopal, whenever I am asking चमचम चमकीला this means what? कि क्या आपको क्वेश्चन समझ पड़ा रहे मेरे बच्चा लोग? क्या क्वेश्चन चमचम चमकीला है बच्चा लोग? क्या क्वेश्चन चमकीला है बच्चा पार्टी? यस, चलो हो गया। और इलस्ट्रेशन लेते हैं, करते ही चले जाएँगे तो बहुत सारी चीज़ें आएँगी भाई इसमें। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, मान लो यहाँ पर एक पुली है, ठीक, ये दो ब्लॉक, राइट, ये ए है, ये बी है, <coughs> ये 37 है और ये है बच्चा 20 मीटर पर सेकेंड से, और बच्चा पार्टी ये है 53 डिग्री, ठीक। आपको बताना है कि अगर ए चल रहा है 20 मीटर पर सेकेंड से तो बी की रफ्तार क्या होगी। फिर से कंस्ट्रेंट मोशन का सवाल, कंस्ट्रेंट ही है ना, बट देखिए जेई एडवांस कैसे बन जाती है ये चीज़। जेई एडवांस इसलिए बन जाती है <laughs> क्योंकि आपने अभी देखा क्या कॉन्सेप्ट एक ही है, velocity along component of the velocity या फिर velocity along the string remains constant. पहले वो पकड़िए। अब मुझे ये पता चल गया कि ये 20 से चल रहा है, इसको थोड़ा तोड़ लेते हैं। कुछ तो मधुरे से, ये भी आपका 37, ये 37 तो ये भी आपका 37, असलियत में इधर जा रहा है ना ये, तो इसका ये कंपोनेंट हो जाएगा 20 कॉस 37। हमेशा जिस डायरेक्शन में ब्लॉक चले, जो रियल में मोशन है उसका ही कंपोनेंट आपको लेना है। रियल में मोशन ऐसा है तो उसका ही ये कंपोनेंट लेना है, ठीक, ना कि इसका कंपोनेंट ये गलत हो जाएगा। तो 20 कॉस 37, this means 20। अच्छा कॉस 37 में अगर गलत हो जाऊँ तो मुझे माफ़ करना, इसमें वैसे सही जा रहा हूँ। ये 5, ये 3, ये 4, ये आपका 37, तो कॉस 37 फोर बाई फाइव सही है, बिल्कुल सही है। तो ये आ गया 16 है। अच्छा ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक ठीक है, मैं सोचा कि इधर कैसे हो गया, तो ये आ गया 16। अच्छा ये अगर 16 से चल रहा है तो इसके सारे point, all these points are moving with 16। Why? Because हमने कॉन्सेप्ट देखा है कि रस्सी के हर एक पॉइंट 16 से चलेंगे क्योंकि वो बने हुए हैं, सब के सब 16 से चलेंगे, ताकि तभी तो रस्सी टाइट, अदरवाइज टाइट होगी नहीं। ओके, अब ये ब्लॉक किधर जाएगा? कंस्ट्रेंट की वजह से ये ब्लॉक किधर जाएगा? अब देख बच्चा, ये है 16, तो ये 16 कॉस तिरपन है या v cos तिरपन बराबर 16 है, ये पता नहीं है कितना है, इसको v मान लो। तो असली में रफ्तार इधर है, तो इसका कंपोनेंट ये है, इसलिए हम लिखेंगे v cos 53 equals to 16, इसलिए v is equal to 16 divided by cos 53, cos 53, cos 53, 3 by 5, या 80 divided by 3 metre per second. Yes, ये है बच्चा लोग आपका स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट। शानदार एग्जाम्पल के साथ आप बढ़ रहे हैं आगे, उतारिए। और अगर इसमें डाउट आता है तो बेझिझक होकर के पूछिएगा, बेझिझक होकर के पूछिए in case you are facing any kind of problem. चलो तो आगे बढ़ते हैं, आइए और क्वेश्चन कराते हैं बच्चा लोग। कुछ तुम अधूरे छो, कुछ हो पण अधूरा छो। आओ मेरे लाल बाल गोपाल, सिया बलराम चंद्र की जय हो। चलिए आइए अब एक छल्ला वाला सवाल कराते हैं। कैसा वाला? छल्ला वाला सवाल। देखिए ऐसे मान लो बच्चा एक सिचुएशन है और एक रॉड है, इस पे एक ऐसे छल्ला फंसा हुआ है, ठीक। छल्ले के साथ यहाँ पर ओके ये ब्लॉक, पुली, पुली के साथ यहाँ पे एक ब्लॉक, ठीक है। ऐसे सिचुएशन है। ये ए मान लो, ये बी मान लो, और बच्चा लोग ये एंगल 53 डिग्री मान लो। चलिए अगर ये नीचे की तरफ 20 मीटर पर सेकेंड से जा रहा है तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी? मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप वीडियो को थोड़ा सा रोक करके खुद से ट्राई करें, क्योंकि अगर आपका आंसर आ गया तो कसम उड़ान झल्लेगी, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो 400 गुना जंप मारेगा बच्चा लोग। कितना? 400 गुना, कसम उड़ान झल्लेगी, 400 गुने से नीचे तो आएगा नहीं। हाँ, 100% 400 गुना तो मारेगा। देखिए इमेजिनेशन कर पा रहे हो ना ये चीज़, जब तक इमेजिनेशन नहीं करोगे तो नया कुछ सीखने का कोई मतलब नहीं है, कुछ नहीं है इसमें, बट फील करो आप। हमने क्या सीखा है? हमने सीखा है कि रस्सी के हर एक पॉइंट की वेलोसिटी सेम होगी, है ना। तो अगर ये 20 से चल रहा है तो ये सब के सब 20 से चल रहे हैं, सब के सब क्या है, 20 से चल रहे हैं, तो ये भी पॉइंट आपका 20 से चल रहा है। पर असलियत में बच्चा ये छल्ला इसी तरफ जा सकता है, ये छल्ला इसी तरफ जा सकता है।
तो ये छल्ले का ओरिजिनल डायरेक्शन है, इसीलिए we must take the component of this original direction of छल्ला, नॉट नल्ला। छल्ला बोला मैंने भाई, पता चला कमेंट करके बोलोगे मेरे को मास्टर कुछ भी बोलता है। तो असलियत में ये v मान लिया, तो this is v cos 53, तो v cos 53 is equal to what, that is 20। तो v बराबर में 20 divided by cos 53, that is three by five, यह आया हंड्रेड बाई थ्री। सही है ना, समझ पड़ीला, चमचम चमकीला। इधर v है तो ये v का है exact component v cos 53 which is 20, v cos 53 is equal to 20 and cos, uh, 53 बच्चा लोग 100% थ्री बाई फाइव, सही है, तो hundred by three metre per second आ गया। चलिए एक और करते हैं, जितने करो आपको उतने कम है, बोलो तो कराते ही रहेंगे। इसमें क्वेश्चन खुद ही बना सकते हो, यही मैकेनिक्स की सबसे खास बात होती है कि एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है यार तो मज़ा आ जाता है, आनंद आने लगता है। क्या बात है सर, ये तो हम कर ही सकते हैं, अच्छे से करते हैं, करने लग जाते हैं बच्चे। आइए एक और करते हैं। टड़ंग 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 टड़ंग। लो भाई छल्ला ऐसे ले लो, उसमें क्या है, ये है और ये सिचुएशन है, ये है, ये ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है, आपके सामने ही है बच्चा लोग। ये है ब्लॉक, ब्लॉक इधर जा रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से, ठीक। ये एंगल इस बार 37 डिग्री इधर से दिया है <coughs> तो वो 53 डिग्री ही होगा। तो बताइए छल्ले की स्पीड क्या होगी अगर ये 10 मीटर पर सेकेंड है। खुद से ट्राई करें, वीडियो को रोकें और खुद से ट्राई करें। सेम है, खाली बस जहाँ रॉड है वहाँ मैंने, अ, रॉड की जगह पर ये ला दिया ब्लॉक, और ब्लॉक की जगह पर छल्ला वाला सिचुएशन ला दिया। उसमें क्या है देखो, अगर ये 10 से चल रहा है बच्चा पार्टी, तो ये सब के सब कितने से चलेंगे मेरे लाल, सब के सब 10 से चलेंगे। असलियत पे छल्ला कहाँ जा रहा है, छल्ला असलियत में इधर जा रहा है, वही ऊपर ही जाएगा ना, फील कर लो, ऊपर जाएगा। तो बच्चा ये जो है, ये, ये आपका 10 है, कंफर्म है। तो 10 है कौन, 10 जो है असलियत में ये जो v है ना उसका कंपोनेंट है। ये 37 है तो ये 53 डिग्री हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, 53 डिग्री, बिकॉज टोटल 90 है। तो ये जो 10 है वो असली वाले कंपोनेंट का वैल्यू है। तो असली वाला कंपोनेंट है v cos 53 that is equals to 10।
इसलिए v is equal to ten divided by cos 53 cos 53 again three by five, पचास बटे में तीन मीटर पर सेकेंड। ये लीजिए आ गई आपकी वेलोसिटी, ठीक है। सो ये हो गए हमारे स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट एग्जाम्पल। अब ऐसे एग्जाम्पल आपको जहाँ पर भी दिखे उन्हें जान से मारते रहें बच्चा और उनके साथ गेम खेलते रहें बच्चा। आगे हम देखेंगे, उतारिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं और आगे हम बात करेंगे पुली ब्लॉक मशीन की। यस, बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट है, खुश हो जाओगे आप, आनंद की अनुभूति आएगा, लगेगा भौतिक विज्ञानी जीवन है, ये क्या सीख रहे हैं यार। उतारिए, आगे बढ़ते हैं। यस बच्चा पार्टी, स्ट्रिंग कांस्टेंट पढ़ने के बाद, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट पढ़ने के बाद अब कुछ और इसके अंदर डिफरेंट वैरायटी से क्वेश्चन सीखते हैं हम लोग, है ना। तो आगे बढ़ते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना, बिकॉज जितना डीप में जाकर के देखोगे, जितने अच्छे तरीके से समझोगे मेरे लाल बाल गोपाल, भौतिक विज्ञान के साथ इस मोहब्बत में चलते चले जाओगे। हाँ, कुछ तुम्हें अलग अलग सा लग रहा होगा, ठीक है, थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट का गैप लिए बच्चा लोग, काफ़ी रात तक जो है शूट करते हैं ना, तो माता श्री बीच बीच में आके कह देती हैं चाय पी लो या तो पानी पी लो, तो थोड़ा सा कर लिए रेस्ट। चलिए अब इस लेक्चर के सेकंड सेगमेंट की तरफ चलते हैं। अब हम बात करेंगे बच्चा लोग पुली ब्लॉक सिस्टम के बारे में। किसके बारे में? पुली ब्लॉक सिस्टम के बारे में। बहुत जोरदार लेक्चर है ये, फील कर लोगे तो तुम्हें कसम से बोल रहा हूँ, भौतिक विज्ञान यानी हमारी physics के साथ इश्क मोहब्बत होगा, इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ। बस कंडीशन अप्लाइड है बच्चा लोग, कंडीशन यही है मेरे लाल कि वीडियो को ध्यान से सुने और अपनी नोटबुक में जहाँ जहाँ पर मैं कहते चले जाऊँ उसे नोट भी करते चले जाएं। आइए चलिए पुली से रिलेटेड कुछ बेसिक बात। अभी हमारे लिए पुली मासलेस है, पुली का कोई भी मास नहीं है, स्ट्रिंग मासलेस है, कंडीशन है स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट और उसके अंदर भी अब आ जाएगी पुली। देखिए जैसे मान लो बच्चा लोग, अब आप सेकंड सेगमेंट आप इसे कह सकते हो, ठीक है। ये क्या है? सेकंड सेगमेंट है बच्चा party, pulley block machine, pulley block system कह दीजिए, एटवुड मशीन भी इसे कहते हैं। ध्यान से सुनना। जैसे मान लो मैं आपसे बेसिक बहुत पूछूं, एकदम simplest question I am going to ask. Here we have a kind of pulley, ये ऐसे है, ये फिक्स्ड है, और ये एक ब्लॉक, ये एक दूसरा block, suppose this one is A, this one is B. अच्छा पहली बात, क्या पुली घूम रही है यहाँ पे? ये कोई बोलता नहीं है, बताता नहीं है, लोगों को लगता है बच्चों को आ रहा है, बट बच्चे कंफ्यूज होते हैं। पुली यहाँ पे ऐसे बिल्कुल भी नहीं हो रही, ट्रrrr, ट्रrrr, ऐसे बिल्कुल भी नहीं हो रही है। हाँ इधर जाएगी ट्रrrr, तब जब ये ज़्यादा हैवी है, इधर जाएगी ट्रrrr, जब ये ज़्यादा हैवी है। बट इन सिचुएशन घूम नहीं रहा है पुली, रस्सी उसके ऊपर फिसल रही है सिर्फ, ये एज इट इज है। ऐसा क्यों? क्योंकि इनके बीच में कोई फ्रिक्शन नहीं है। जब फ्रिक्शन आ जाएगा ना तब वो घूमेगा। अभी ये फ्रिक्शन लेस है, मास लेस है, मास लेस है यार, फ्रिक्शन आने का सवाल ही नहीं उठता। स्ट्रिंग भी मास लेस है और पुली भी मास लेस है। क्वेश्चन बनाया गया ऐसे, लेकिन अगर अभी से ये सारी चीज़ें ऐड कर दी जाएंगी तो आप ये मैकेनिक्स को समझ नहीं पाओगे। मैकेनिक्स का फर्स्ट फेज चल रहा है, सेकंड फेज में पुली भी घूमेगी, तब वो चीज़ आ जाती है रोटेशनल मोशन के अंदर। अभी कोई घूम नहीं रहा है, इसलिए अगर आपके मन में अंदर, मन में ऐसी चीज़ें हैं कि ये ऐसे घूमती है, अभी नहीं घूम रही है बच्चा, क्योंकि ये क्या है, मासलेस है, इट इज़ नॉट मूविंग, क्योंकि ये कैसी है, मासलेस है, ऊपर से फिक्स्ड भी है यहाँ से, ठीक है। अच्छा, अगर मैं आपसे बोलूँ बच्चा कि ये 10 मीटर पर सेकेंड से ये ब्लॉक नीचे की तरफ जा रहा है, तो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट में हमने ये सीखा कि अगर ये ब्लॉक नीचे की तरफ जाएगा तो ये सारे पॉइंट, क्योंकि स्ट्रिंग पर कनेक्टेड हैं, तो ये सारे के सारे पॉइंट जो हैं, ये ऐसे जा रहा है तो ये ऐसे ऊपर की तरफ जाएगा, तो ये 10 मीटर पर सेकेंड है। इसमें कुछ गलत बात नहीं है, बिल्कुल सही है। ऐसा कब हुआ? ऐसा तब हुआ बच्चा लोग जब ये पुली रेस्ट पे थी, ये 10 से नीचे जा रहा था, ये 10 से ऊपर जा रहा है, पुली रेस्ट पे है। मान लो तुम एक छोटे से जीव जंतु बनकर, तुम एक छोटे से जीव जंतु बनकर इस पुली पर बैठ जाओ, छोटे से जीव जंतु बैठ बनकर आप इस पुली पर बैठ गए। अब आप ऐसा बोलोगे क्या कि velocity of A with respect to जीव जंतु, velocity of B with respect to जीव जंतु, क्या ये सही है? क्या हम इसे रिलेटिवली देख सकते हैं? आंसर है बिल्कुल देख सकते हैं। अभी मेरे लिए ये प्लस टेन है और ये ऐसा है तो मैं कुछ नहीं बोल रहा, तो मैं ग्राउंड फ्रेम से बोल रहा हूं ना, फ्रेम तो कोई भी हो सकता है, ये तो सत्य बात है, है ना बच्चा। तो अगर तुम इस पे जीव जंतु बनकर के अभी बैठ गए तो फिलहाल के लिए आप इसे ऐसा लिख सकते हैं कि velocity of A with respect to जीव जंतु is equal to velocity of B with respect to जीव जंतु, आगे साइन माइनस क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में। जरा आप इसे ओपन करिए तो वी ए माइनस में वी जे माइनस में वी बी प्लस में वी जे, क्या पिक्चर क्लियर है? अच्छा, जीव जंतु चल ही नहीं रहा यार, तो ये तो कट ही गया ना, जीरो है, कोई मतलब ही नहीं है। तो वी ए बराबर में माइनस में वी बी, यही आपका आंसर था कि सर ये अगर ये प्लस टेन है तो ये माइनस टेन है। किसी को भी मान लो कि अगर ये प्लस टेन है ये माइनस है, अगर ये, अ, प्लस टेन है तो ये माइनस है, ये, ये सिचुएशन है। बट सोचो कि अगर ये पुली भी मूव होने लगे, ये पुली भी मूव होने लगे तो क्या ये जीरो हो सकता है? आंसर है नहीं, तब ये जीरो नहीं हो सकता। तब एडवांस घुस जाता है इसके अंदर, तब advance physics जन्म ले लेती है कि अगर कोई इस तरह का सिस्टम है जहां पर पुली फिक्स्ड नहीं है बट पुली भी मूव हो रही है, तब ब्लॉक के जो मोशन है उसको कंस्ट्रेंट में हम लेके आएंगे और फिर सिचुएशन क्या होगी। है वही चीज मैंने आपको बेसिक से समझाया कि अभी, अ, वेलोसिटी ऑफ जीव जंतु यानी वेलोसिटी ऑफ पुली जीरो हो चुका है क्योंकि वो चल ही नहीं रहा था, रेस्ट मोड पे था पुली। बट अगर मान ले बच्चा ये पुली भी चलने लगे, कॉन्सेप्ट सीखिए, when pulley is moving with VP, मान लो पुली वीपी वेलोसिटी से अगर चलने लगे, कौन? पुली अगर वीपी वेलोसिटी से चलने लगे, ये पुली वीपी वेलोसिटी से चलने लगे, ठीक है, वीपी वेलोसिटी से चलने लगे, तब यही इक्वेशन आपका इस तरह से हो जाएगा, V A minus V J, V J की जगह पर वेलोसिटी ऑफ पुली लिख दूं, जीव जंतु की स्पीड वही होगी जो पुली की होगी, जीव जंतु बहुत छोटा सा जीव, ऐसे आप समझ पाएंगे, ताकि सेंटर ऑफ मास समझाऊं तो आपको इजीली समझ में आएगा। छोटा सा कीड़ा, छोटा सा इंसेक्ट मान के आप बैठ जाएं तो आपके लिए वो चीज़ें रेस्ट पे हो जाती हैं। इसलिए ऐसा कंसेप्ट लेकर के आते हैं, क्योंकि जब आप इस पे बैठ गए ना पुली पे, तो पुली भले चल रहा है, पुली भले चल रहा है, जैसे आप एक चलती कार में चल रहे हो, आपके लिए बस ऐसे आ रही है और एक बस ऐसे जा रही है, तो आपकी कार भले चल रही है बट आपको दिखेगा ऐसा ही कि एक बस ऐसे आ रही है, एक बस ऐसे जा रहा है। बट अगर आप कार से बाहर निकल जाओ तो ये चीज़ आपके लिए बहुत टफ हो जाए, क्योंकि आप कार से बाहर चले तो ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है। तो जब आप दो चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हो तो किसी एक पे बैठ जाओ तो चीज़ें ऑब्जर्व करना बहुत आसान हो जाती है। That is all about relative motion. इसलिए रिलेटिव मोशन physics में लाया गया है ताकि उनके कॉन्सेप्ट को, टफ प्रॉब्लम को ईजी बनाया जा सके। इसलिए इसे घबराने की जरूरत नहीं है, फील करने की जरूरत है। एंड बिलीव में बच्चा पार्टी, एक बार फिर इसको फील करके पढ़ने लग गए ना तो आपको भौतिक विज्ञान के साथ इश्क मोहब्बत हो जाएगा। और ये बाबा ssp आया है इसीलिए है, क्योंकि अगर board में मैंने आपको इश्क मोहब्बत कराया तो jee mains और advance की भी गारंटी लेता हूं आने वाले कुछ समय के अंदर। अगर डुबा नहीं दिया तो प्लेटफॉर्म छोड़ के चला जाऊंगा बच्चा लोग। देखिए आइए ला रहे हैं धीरे धीरे एडवांस टेक्नोलॉजी आप लोगों के लिए भी आएगा, आएगा। भौकाल तो बचेगा बच्चा लोग ssp का, क्योंकि तुम सब ट्रू एसएसपीएन हो, भौकाल तो बचने वाला है। तो V A minus V P is equal to minus V B plus में वी पी, क्या ये वी पी इधर आ जाएगा, इसको इधर भेज दो ना, तो ये हो गया V A plus V B to V P. ओ हो हो, यानी कि velocity of pulley is equal to velocity of A plus velocity of B divided by two. Perfect equation ये है बच्चा लोग, जोरदार इक्वेशन, भौकाल वाली इक्वेशन। इस इक्वेशन की सहायता से तुम आसानी से बड़े-बड़े सवाल सॉल्व कर सकते हो। एक और खास बात याद रखना कि जब भी आप इस इक्वेशन को यूज करना तो विथ साइन यूज करना। इलस्ट्रेशन में ले रहा हूं, चिंता मत करो। विथ साइन का क्या मतलब है? विथ साइन का मतलब हुआ कि अगर तुमने अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव रखा है तो डाउनवर्ड डायरेक्शन को नेगेटिव लो, या अगर आप डाउनवर्ड डायरेक्शन को नेगेटिव ले रहे हो तो अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव लो। क्या पिक्चर एकदम क्लियर है मेरे लाल? जब पुली भी चलने लगे, इसी चीज को सोचो, पुली नहीं चल रही है तो v बराबर माइनस वी बी आ तो गया, ये रहा, पुली चल रही है तो ये इक्वेशन आएगा। अब हम इन तीनों के बीच में रिलेशन निकाल चुके हैं, अब इससे क्वेश्चन देखते हैं। बट क्वेश्चन देखने से पहले एक और चीज बताता हूं। इसी चीज को जब आप कोई एडवांस लेवल की टेक्स्ट बुक लेते हो, जैसे डीसी पांडे, एचसी वर्मा या इन सब की है, बीएम शर्मा, तो उसमें इसको प्रूफ कैसे किया, इसी चीज को कैसे प्रूफ किया गया वो देखिए। जैसे बच्चा मान लो कि ये वाला जो लेंथ है ना वो एल वन है, और ये वाला जो लेंथ है L2 है, x मान लूं, बेटर x1 और ये x2, ठीक, x1 और x2। आप सोचो समझो कि ये जो x1 है पूरा पूरा इसको इग्नोर मार दो, ये वाले लेंथ को इग्नोर मारो, या फिर ऐसा समझो कि यहां से यहां तक x1, यहां से यहां तक x2, ऐसा मानिए। कर्व वाले शेप को अगर आप भूल भी जाओ फिलहाल थोड़ी देर के लिए तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। Second method, can we write बच्चा party x1 plus x2 is equal to L। x1 घटेगा ना, x1 घटेगा ना तो ये x2 बढ़ जाएगा, या x2 घटेगा ना तो x1 बढ़ जाएगा, बट एट द एंड रस्सी का लेंथ चेंज होने वाला नहीं है। The length of रस्सी remains constant. Why? Because ये स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट है भाई साहब, लैक नहीं हो रहा, स्लैक नहीं हो रहा, सॉरी लैक नहीं, गलत बोला, स्लैगिंग, स्लैगिंग बोल रहा हूँ, स्लैक नहीं हो रहा, ढीला नहीं हो रहा, रस्सी टाइट है भाई साहब। अगर ये हैवी है तो ये नीचे जाएगा, ये कम हो जाएगा बट ये बढ़ जाएगा, और अगर, अ, ये हैवी है ये नीचे जाएगा, ये बढ़ जाएगा तो ये कम हो जाएगा, बट एट द एंड ये कंफर्म है कि दोनों का लेंथ हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। आइए एक बात समझते हैं, अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता हूं मेरे लाल, d x one by d t plus d x two by d t, ये कांस्टेंट है इसलिए इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो गया, जीरो। नाउ अब उस लेंथ का डिफ्रेंशिएशन क्या है, जीरो है। अब जरा सोचिएगा ध्यान से, ये d x one by d t क्या है बच्चा लोग। जैसे अगर आप इस पॉइंट को आप सोचो, इस पर्टिकुलर पॉइंट को आप सोचो और इसको आप सोचो, तो what is the meaning of d x one by d t? The perfect meaning of d x one by d t is what? The rate of change in x one. D x one by D T का क्या मतलब है? The rate of change in x one. X one के अंदर आने वाली चेंजेस, क्या एक्स वन के अंदर आने वाली चेंजेस वेलोसिटी ऑफ ए है या velocity of A with respect to this particular point है, और ये पर्टिकुलर पॉइंट इस पुली के लिए है। जैसे ये ब्लॉक है और ये पुली है। हाँ, अगर पुली नहीं चल रहा होता तो directly I would have written velocity of A, but because that pulley is also moving in that upward direction, that's why I must say that velocity of that particular block with respect to the pulley. Got my point? इसलिए जो ये है rate of change of this x1 है, बट ये x1 चेंज किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, इस पुली के रिस्पेक्ट में हो रहा है। We should write velocity of A with respect to pulley, and here we have again, we should write बच्चा लोग velocity of, uh, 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 block B with respect to pulley is equal to 0. One more thing बच्चा पार्टी, वन मोर थिंग बच्चा party, plus equals to zero हो गया ना। Velocity of A with respect to pulley ये आया, सेम टू सेम रिजल्ट तो आ गया, यानी यहाँ से भी आ जाएगा velocity of pulley is equal to velocity of A plus B divided by two. इसी को आप एक बार वापस डिफ्रेंशिएट कर दो, one more time if you differentiate you will get the result for acceleration directly. So acceleration of pulley, acceleration of block A plus acceleration of block B and then 2। ये एक ऐसा यूनिक रिजल्ट है जिस यूनिक रिजल्ट के सहायता से, with the help of this unique result my dear students, you can solve many problems in physics, many problems, I am telling you the reality. But जब तक ये नहीं आएगा आप क्वेश्चन समझ नहीं पाएँगे। एंड ट्रस्ट मी, एक बार समझ में आ गया ना, you will make the question, you will create the question, you will solve the, uh, solve that question, you will create the question every time, you will create the question and every time you will get the answer if you, if you remembering this concept, then only. Got my point? Feel आ गया? उतार लीजिए, फिर मैं इसके कुल इलस्ट्रेशन लेता हूँ। आपको बेसिक से समझा रहा हूँ, एडवांस तक लेके जा रहा हूँ, आपको पता भी नहीं चलने दूँगा बच्चा लोग। यही, अ, जो है मेरे बाकी की जगह पर जिस तरह से मैंने पढ़ाया ना, हमेशा मेरा यही प्रयास रहता है कि आपको फील ना होने दूँ कि इतने भयंकर से टॉपिक को आप इजीली कर रहे हैं। एंड उम्मीद करता हूँ भगवान का आशीर्वाद है, भोलेनाथ की कृपा है कि पढ़ाया हुआ आपको समझ में आ रहा है, आपके पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है। तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया। Thank you so much for my bottom of the heart बच्चा लोग। प्लीज टेक अ नोट, उतारिए, फिर मैं आपको कुछ इलस्ट्रेशन लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से चीज़ समझ में आ जाए, फील आ जाए। चलिए आ जाइए, करते हैं इसको, ठीक है। With the help of illustration we are going to solve. So velocity of A plus velocity of B with divided by 2, uh, is equal to velocity of pulley. And must remember, जब भी आप ये इक्वेशन यूज करेंगे with the help of sign use करेंगे। अगर किसी एक डायरेक्शन को प्लस लेते हो बच्चा तो दूसरे डायरेक्शन को आपको क्या लेना है मेरे लाल, नेगेटिव लेना है। बिना नेगेटिव लिए हुए काम मत करना। आइए देखिए करते हैं इस बात को। तारी माटी माँ मरी जावा, तारी माटी माँ। मान लो यहाँ पर एक ऐसा सिस्टम है, ये एक ब्लॉक है बच्चों और ये पुली है बच्चा लोग, ठीक है। ये पुली फिक्स नहीं है बच्चा, पुली को चला देते हैं ना। ये 10 मीटर पर सेकेंड से पुली ऊपर की तरफ जा रही है, तो बताइए इस ब्लॉक की रफ्तार क्या है, है ना। अब हम समझते हैं इस चीज़ को। हमारे पास सुंदर सा रिलेशन है, बहुत बेसिक लिया है मैंने, बट बेसिक में भी लोगों के प्राण निकल जाते हैं जो सीखे नहीं है। पहली बार कोई बच्चा देखेगा board लेवल में तो उसके प्राण निकलेंगे। board लेवल में ये टेक्निक बहुत कम आ-, आती ही नहीं, in fact JEE main and advance and NEET के लिए ये बच्चा लोग, बट सीखे जरूर। board वाले जितने बच्चा देख रहे हैं सीखें, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा, उन्हें रियल physics की फील आएगी वो लेक्चर्स के हेल्प से। तो ये जो पोर्शन है वो तो मूव ही नहीं कर रहा क्योंकि वो फिक्स्ड है, है ना, because ये फिक्स्ड है। पर ये कहाँ जाएगा कहाँ नहीं जाएगा अपने को कुछ आइडिया नहीं है, कहाँ जाएगा अपने को कुछ आइडिया नहीं है।
तो ये तो पता चल रहा है कि ये पुली ऊपर की तरफ जा रही है। अच्छा, ऊपर वाले डायरेक्शन को मैं प्लस ले लेता हूँ, मैं मान लेता हूँ कि नीचे की तरफ जा रहा है, कुछ भी मान सकते हो आप, ये आपके ऊपर है, आप चाहो तो ऊपर मान लो, आप चाहो तो नीचे मान लो, आंसर कैसे सही है गलत है अभी अभी पता चल जाएगा। तो पुली ऊपर की तरफ जा रही है, ऊपर वाले को प्लस लिया, नीचे वाले को माइनस लिया। मेरे पास फॉर्मूला मैंने लगा दिया कि velocity of pulley is equal to velocity of A plus B by two. अब वेलोसिटी ऑफ पुली है टेन, वेलोसिटी ऑफ ए इसको अगर मैं ले रहा हूँ तो नीचे की तरफ जा रहा है, मैंने ऐसा माना है तो मुझे नहीं पता, तो velocity of A with minus sign and then velocity of B fixed है इसलिए ये जीरो होगा एंड डिवाइडेड बाई टू। तो बच्चों वेलोसिटी ऑफ ए आया माइनस ट्वेंटी। अब इस बात को समझें, ये माइनस आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। जब भी आप physics में कोई डायरेक्शन मानते हो और वो वैल्यू नेगेटिव आ जाती है, it means कि आपने जो सोचा है असलियत में वो वहां नहीं है, वो उससे अपोजिट है। बस यही चीज होता है मानने में। मतलब देख के भी पता चल रहा था कि ये ब्लॉक नीचे आ ही नहीं सकता because पुली ऊपर जा रही है, पुली ऐसे जा रही है, हाँ ऐसा डरो मत, पुली ऊपर जा रही है, अरे तो ये ब्लॉक भी कहाँ आएगा, ऊपर ही, चांसेस ही नहीं कि नीचे जाए क्योंकि कंस्ट्रेंट है। अब ये नीचे तो आ नहीं सकता, रस्सी ढीली हो जाएगी भाई साहब, रस्सी ढीली हो जाएगी तो कंस्ट्रेंट तो है ही नहीं, रस्सी को टाइट रखनी है ना, तो सोचो ब्लॉक भी कहाँ आएगा, ऊपर। बट अगर हमने ऐसा मान लिया तो, हमने ऐसा माना तो हमारा आंसर भी माइनस आ गया, जो कि मैथमेटिकली और ये physics हमें कह दे रही है कि तुमने जो माना वो गलत है, असलियत में भाई साहब मैं तो ऊपर जाऊंगा, इसलिए इसका सच्चा वाला डायरेक्शन है, इसकी सच्ची वाली है, इसका सही जो जवाब है वो आपको एमसीक्यूज में आप जहां पे कोई भी शीट सॉल्व करेंगे वहां ऐसा लिखा होगा अप, बीस मीटर पर सेकेंड कहाँ जाएगा बच्चा लोग, अप। ये है एक मस्त सा शानदार सा पहले आपके लिए सही है। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, आ जाइए एक और लेते हैं, इसी में लेते हैं। मान लो बच्चा ये पुली है, पुली जा रही है ऊपर टेन मीटर पर सेकेंड से, ये ब्लॉक है बी, ये ब्लॉक है ए। अब अच्छा ए और बी के भी कोई वैल्यू भी नहीं दी जाती, धीरे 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 मैकेनिक्स के अंदर आठ दस घंटे का लेक्चर होगा, टेंशन मत लो, बहुत सारी चीज़ें सिखाऊंगा यार, और ऐसा कहीं सीखोगे भी नहीं आप, मजे के साथ पढ़ोगे physics में, बहुत मजा आएगा आपको, ट्रस्ट you but guaranteed है बच्चा लोग, हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट कर सकते हैं आप। ये ऊपर की तरफ जाएगा, अच्छा ये ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड दे रखा है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड ऊपर की तरफ दे रखा है, बस दे रखा है, और इसका आपको पूछा है कहाँ पता नहीं, क्या करेंगे, कहीं भी साइन मान लो, मैं ऊपर मान लेता हूँ। अब लगा दो formula, ten velocity of pulley, twenty plus में velocity of that divided by two, तो ये आ गया आपका zero metre per second square.
कितना आ गया? जीरो जीरो सही है ना? Ten to twenty plus A divided by two. हाँ, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है कि ये ब्लॉक मूव ही नहीं कर रहा है, zero metre per second, sorry zero metre per second, ये कहीं जाएगा नहीं, ये एज इट इज है। वैल्यू ऐसी है, हो सकता है, इसमें कोई ग-, तकलीफ वाली बात नहीं है। अब वो ऐसा सिस्टम ही है कि अगर ये दस से चल रहा है, ये ऑलरेडी बीस से चल रहा है, तो ये जीरो होगा ऐसा, ठीक है। आइए और इलस्ट्रेशन लेते हैं, धीरे धीरे लेवल बढ़ाते चले जाते हैं बच्चा लोग। तेरी बाटी मैं मर जाऊँ।
अमर बेटे, मैंने कहा था ना कि मैं तुम्हें मैकेनिक्स में प्यार मोहब्बत करा दूंगा। अमर बेटे, आइए मेरे लाल बाल गोपाल। और भी अच्छे अच्छे इलस्ट्रेशन, थोड़े से प्राणघाती क्वेश्चन करते हैं जिसमें प्राण निकलने की संभावना है मेरे लाल। तुम्हारे सामने उई नहीं। अमर बेटे, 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 अमर बेटे।
मान लो ये टेन से मीटर पर सेकंड से ऊपर जा रहा था, ये क्वेश्चन मार्क है, ये ए है, ये बी है, अ, ये पुली वन, ये आपका पुली टू, ये जा रहा है बच्चा लोग ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से ऊपर की तरफ। प्लीज़ वीडियो को रोके, खुद से प्रयास करें। You have to find the velocity of A, ठीक है, कहाँ जाएगा और कितनी रफ्तार से ऊपर जाएगा, that actually you have to calculate in this one. चलिए आइए सोचते हैं। तो आपने बेसिक देखा, बेसिक देखा, अब एडवांस पे घुस गए। कितने भी पुली, कितने भी ब्लॉक हो सकते हैं, ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर पनपाने का काम बाबा ssp करेगा, चिंता मत करिए। फॉर्मूले को सटीक तरीके से लगाइए, physics इजी है, बस physics को फील करना होता है। एंड ट्रस्ट मी बच्चा लोग, this is the main motto of this channel and this is the main motto of ssp। I just want कि मेरे जो बच्चा पार्टी है वो physics को फील करने लगे, और वो एक दिन ऐसा आएगा कि जब आप physics के साथ इश्क मोहब्बत में पड़ जाएंगे, मेरी गारंटी। आइए देखिए, सोचो, एक फॉर्मूला मैं यहाँ बिठाता हूँ, इसमें मैं वेलोसिटी ऑफ पुली लगा दूँ ट्वेंटी, ये तो ज़ीरो है, ये मेरे को पता नहीं है, जबकि ये पुली ही है पी टू डिवाइडेड बाई टू। मैंने कुछ चीज़ माना नहीं और मैं ऐसे ही मान के चल रहा हूँ कि ऊपर की तरफ चल रहा है, तो इसलिए मैंने प्लस लिया। आप चाहो तो माइनस लेके कर सकते हो। तो जो पी टू आया बच्चा लोग वो चालीस आया और ऊपर से प्लस आया, इसका मतलब मैंने जो डायरेक्शन माना है प्लस वो ऊपर की तरफ ही है, ठीक, आ गया। अब एक बार फॉर्मूला इसके अंदर फिर से फिट कर दो, वेलोसिटी ऑफ पुली ऊपर की तरफ चालीस, ये पता नहीं है, ये दस डिवाइडेड बाई टू, तो ये हो गया अस्सी बराबर ए प्लस टेन, यानी कि ए बराबर में सत्तर मीटर पर सेकेंड। कैसा आया? प्लस आया, मतलब इसका डायरेक्शन कहाँ है बच्चा लोग? ऊपर की तरफ ही है। दैट्स इट, दैट्स इट बच्चा party, that's it, yes that's it बच्चा पार्टी, खत्म। फील आया तो कमेंट ठोक देना।
चलिए एक और प्राणघातनी करते हैं, थोड़ी सी और अच्छी वैरायटी लेता हूँ ताकि आपको फील आए, मजा आए। इसके अंदर स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट भी घुसा देते हैं। आ जाइए, देखिए, चड़ंग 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 चड़ंग।
अरे वाह, बहुत मज़ा आ रहा है, मुझे पढ़ा के मज़ा आ रहा है और मुझे लगता है तुम लोगों को सीख के भी मज़ा आ रहा होगा।
चलो बच्चा आ जाओ, देखो ये है पुली फिक्स्ड, ये है ए, ये चल रहा है 20 मीटर पर सेकेंड से और ये एंगल है 37 डिग्री, ठीक। और बच्चा पार्टी यहाँ पर एक सिस्टम है, इसके साथ एक पुली है, थोड़ा और अलग करते हैं। चलिए कोई भी वैल्यू दे रहा हूँ तुम्हारे सामने, फंसेंगे तो अपने ही फंसेंगे, करेंगे क्या बोलते हो बच्चा लोग, कर लेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। ये pulley 1, pulley 2, pulley 3, B and C. अच्छा आज ये वैल्यू दे देता हूँ, इसकी वैल्यू दे रखी है बच्चा लोग 5 मीटर पर सेकेंड से ऊपर की तरफ, हमें सी को निकालना है। प्रयास करिए पहले खुद से, वीडियो को रोकिए, देखिए और ट्राई करें। वीडियो को रोकिए, देखिए और ट्राई करें, ठीक है। चलिए आइए देखिए, This is the combination of string constraint as well as pulley block system. सबसे पहले हम स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट का यूज करते हुए निकालेंगे कि इसकी वेलोसिटी क्या होगी। आपको सिखाया मैंने ऐसे क्वेश्चन को कैसे करना है, इसको थोड़ा एक्सटेंड कर लीजिए। हुई, हुई, ये 37 तो ये भी कितना है 37। असलियत में ब्लॉक कहाँ जा रहा है बच्चा लोग? In reality the block is moving in this direction. So actually ये जो लाइन है ना, this is the component of this 20, this is the component of 20। ऐसा नहीं है कि ये पर्टिकुलर पॉइंट v है तो v cos 37 is equal to 20, नहीं, जो मूव करता है रियल में हमेशा उसी का कंपोनेंट लेना है। ऐसा नोटबुक में अच्छे से लिख लो, रियल डायरेक्शन का ही कंपोनेंट लेना होता है, जो रियल में नहीं है उसका कंपोनेंट नहीं लेना है। रियल में कौन चल रहा है? ब्लॉक। ऐसे कितने से? 20 से। तो ये लाइन कौन हुआ? 20 cos 37, ग्रेट। तो ये आ गया आपका 20 cos 37 and cos 37 की वैल्यू कितनी बच्चा लोग? 4/5। तो ये आ गया 16। अब देखो ये सारे के सारे point, all this point, all this point, all this point, ये सब के सब 16 से चल रहे हैं और ये जो है वो आपका 16 से ऊपर की तरफ चल रहा है। दैट मीन्स ये जो हमारा पुली है ये भी आपका 16 मीटर पर सेकेंड से ऊपर की तरफ चल रहा है, है ना। अभी अभी आपको सिखाया कि यहाँ पर पुली है और दो सिस्टम है ऐसे दिखाई दे रहे हैं, तो फिर आप पुली का फॉर्मूला लगाइए 16 मीटर पर सेकेंड ये आपका ज़ीरो है और ये पता नहीं है कहाँ पर है, तो पी थ्री मान लेते हैं। कुछ नहीं पता हो तो एज इट इज करो, डायरेक्शन मत मानो, अपने आप आ जाएगा। तो पी थ्री आ गया थर्टी टू, कितना आ गया बच्चा लोग, थर्टी टू मीटर पर सेकेंड। कहाँ आया, प्लस आया, तो प्लस ऊपर वाले को आप ले रहे हो तो थर्टी टू। एक बार फिर से इसमें लगा दो, कुछ नहीं है, गेम है ये, कायदे से देखो तो क्या है, गेम है। खुद ही क्वेश्चन बनाओ, खुद ही सॉल्व करते रहो, ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर आना चाहिए। प्लस सी का नहीं पता, डिवाइडेड बाई टू, तो दो दूनी चार हो गया, तीन दूनी छः हो गया, पाँच प्लस सी, तो सी बराबर आ गया चौंसठ माइनस पाँच यानी कि फिफ्टी नाइन मीटर पर सेकेंड। ये आपका आंसर है। That's great, one of the best question based on string constraint motion का कॉन्सेप्ट। ठीक है, आइए एक और करते हैं। चलो बच्चा लोग एक और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं इसी में, है ना, मस्त मज़ेदार लल्लन टॉप लाइमन बामर पासन ब्रैकेट फंड वाले टाइप के। देखिए हालांकि मैं चाहूँगा ये क्वेश्चन तुम खुद से ट्राई करो, नहीं थोड़ा और इसको अलग करते हैं, जो मेरे शीट में है वो मैं आपको देता हूँ। ये ऐसा है, ये ऐसा है, यहाँ पर एक ब्लॉक लटका लीजिए, ठीक, उसके बाद यहाँ से भी ले लेते हैं एक, राइट, एक और pulley, block, block, right, B C, B C A, इसको चला देते हैं बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी छः से इसको चला देते हैं चार से नीचे, this is six metre per second in upward direction, four metre per second in downward direction, ये आपको फाइंड करना है। और उस वाले पुली को भी चला देते हैं ऊपर वाले को दस मीटर पर सेकेंड से ऊपर की तरफ, ये चल रहा है दस मीटर पर सेकेंड से ऊपर की तरफ, ठीक है। नाम दे देते हैं पुली का ताकि आपके लिए आसानी हो पहचानने में, P one pulley P two and pulley P three. चलिए लगाइए, दिमाग लगाइए बच्चा लोग, वीडियो को रोकिए और खुद से ट्राई करें, मजा आएगा आपको। वीडियो को रोक करके खुद से ट्राई करो, आपको बहुत मजा आएगा। और कसम उड़ान झल्ली की अगर एक बार सही आंसर हुआ ना तो आपको <laughs> इतना मजा आएगा कि आप लगेगा पगला जाओगे यार, लगेगा भौतिक विज्ञान ही जीवन है। चलो सबसे पहले क्या करते हैं हम, ये देखिए टेन है, यहाँ दे रखा है ना, यहीं से शुरुआत करते हैं। ज़्यादातर ये देखा करो कि अगर हम किसी पुली में, अ, V P is equal to V A plus V B by two लगाना चाहते हैं तो क्या वी और वी बी दिया है, तो वहीं से स्टार्ट करो। जैसे यहाँ जाऊँगा तो ए भी मिसिंग है, ये जीरो से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये दो मिसिंग है तो ये तो निकल ही नहीं सकता, है ना। इसका पता नहीं है, इसका ही पता नहीं है, तो फिर इसमें लगाने का कोई मतलब नहीं, तो ये बेटर यही है, छः चार दिख रहा है। तो मैं सबसे पहले इसके अंदर इक्वेशन लगाता हूँ, ऊपर वाले को मैंने प्लस लिया, नीचे वाले को मैंने माइनस लिया, six minus four divided by two is equal to मेरे लाल पी थ्री। तो छः में से चार गया तो दो बाई दो यानी कि वन मीटर पर सेकंड, ये पॉजिटिव आ रहा है ना, इसका मतलब है ये पुली एक मीटर पर सेकंड से कहाँ जाएगी, ऊपर की तरफ जाएगी। ग्रेट, एक मीटर पर सेकंड से कहाँ जाएगी बच्चा? ऊपर की तरफ जाएगी। अब इस पुली से रिलेटेड फॉर्मूला लगा दो, टेन मीटर पर सेकंड पुली का है, ये पता नहीं है, पी वन प्लस इसका पता है ऊपर की तरफ जा रही है तो वन डिवाइडेड बाई टू, दस दूनी बीस में से एक गया तो उन्नीस, यानी पी वन बराबर आया नाइनटीन मीटर पर सेकेंड। लीजिए इसका आ गया ऊपर की तरफ नाइनटीन मीटर पर सेकेंड। पुली और सिस्टम फिर से लगा दो इक्वेशन, 19 इज इक्वल टू, ये आपका जीरो है, ए का पता नहीं है, डिवाइडेड बाई टू, तो बस अड़तीस मीटर पर सेकेंड, और वो भी कैसा आया प्लस, तो अगर ये प्लस आया तो किस तरफ जाएगा, कहीं लोचा तो नहीं महाराज, सिक्स और फोर और टेन, एक बार फिर से देख लेते हैं, दस दूनी बीस में से एक गया तो उन्नीस, सही तो है यार, अच्छा सही है, सही है, सही, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने डिजिट डिफरेंट लिए। चलो बच्चा तो ये हो गया। आज पूरे लेक्चर का एक बार मैं ब्यौरा आपको देना चाहता हूँ, क्या क्या आप सीखे हो, प्लीज इसे रिकॉल अच्छे से करना। मैकेनिक्स मैंने स्टार्ट किया है कंस्ट्रेंट मोशन के साथ। कंस्ट्रेंट मोशन में मैंने आपको सबसे पहले ये सिखाया कि अगर हम एक रस्सी के बारे में सोचते हैं बच्चा, तो रस्सी अगर टाइट होने वाली है, स्लैक नहीं हो, ढीली नहीं हो, तो उसके दो पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है हमेशा कांस्टेंट रहेगा। और सही रिफाइंड सेंटेंस क्या है, the velocity component along the point और along the string is always constant. यानी वेलोसिटी के वो कंपोनेंट जो कि उस रस्सी के अलोंग हैं वो हमेशा कांस्टेंट रहेंगे। इतने सारे एग्जांपल दिए हैं, आपको अच्छे से पता चलना चाहिए। इलस्ट्रेशन लिया, छल्ले वाले क्वेश्चन लिए, फिर उसके बाद सीधा ब्लॉक वाले में घुसा। ब्लॉक वाले क्वेश्चन के सेगमेंट के अंदर मैंने आपको सबसे पहले पहला मेथड सिखाया, जिसके अंदर हमें ये पता चला कि VP is equal to V plus V B divided by two, जीव जंतु वाले एग्जाम्पल से लेके किया। सेकंड जो मेथड है मैंने बच्चा वो नॉर्मल किताबों के अंदर जैसे करते हैं X one plus X two, वो आपको सिखाया। क्यों विद रिस्पेक्ट टू जीव जंतु, विद रिस्पेक्ट टू पुलिया है, that I have also explain in that portion. And then we have seen this kind of problem, जहां पर अगर पुली है, ब्लॉक है, पुली ब्लॉक के साथ स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट है, तो उनके साथ कैसे खेलना है वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया। तो उम्मीद करता हूं बच्चा पार्टी की ये सारी चीज़ें आपके मन मंदिर में दिलो जान तक जीवन काल के अंत समय तक बसी हैं। कोई भी डाउट आता है, कुछ भी आता है, बेझिझक होकर के नीचे जरूर कमेंट करें। आप सब मुझे जानते हैं, जरूर मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर, हैशटैग एस एस पी भी सर्च करेंगे तो भी आपको मैं मिल जाऊंगा, वहां पर भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। JEE, NEET, main and advance, competition की कोई भी एग्जाम physics से रिलेटेड या फिर board रिलेटेड कोई भी आपकी प्रॉब्लम है, यू कैन कॉन्टैक्ट। एंड साथ ही साथ बच्चा लोग चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करेंगे, बहुत खुशी मिलेगी, शेयर करेंगे और भी ज़्यादा खुशी मिलेगी। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के नोटिफिकेशन मिलते रहे बच्चा लोग। इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें, वहां पे एक सुंदर सा एक शानदार एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से आप आसानी से अपने कोई भी डाउट जो है उस एप्लीकेशन में डाल करके ईजिली उसे फाइंड आउट कर सकते हैं। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में बच्चा लोग। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Take care, see you in the next class. Love you all. Thank you so much for watching all the videos. Thank you so much for all the support and love.